हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। साथियों, आप जैसा कि देख रहे हैं थंबनेल में कि शीघ्र ही शुरू होगा सातवें चरण का शिक्षक नियोजन। जी हाँ, यह बयान आज शिक्षा मंत्री के द्वारा प्रिंट मीडिया के माध्यम से दिया गया है। यह बात सही भी है क्योंकि विपक्ष का विभिन्न तरहों से दबाव पड़ते जा रहा है। आपको पता है बिहार में स्टूडेंट के अकॉर्डिंग टीचर की जो रेशियो है बहुत ही कम है, तो इनको भरने के लिए विपक्ष की तरफ से बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है और इसको करना भी पड़ेगा, ऐसा रूल भी है। तो इसी को देखते हुए बिहार सरकार ने एक फैसला लिया कि जो भी अभ्यर्थी इसमें कम मेरिट वाले बच जा रहे हैं, मतलब उनका नियोजन किसी तरह से नहीं हो पा रहा है, तो इसके लिए सातवें चरण में इसको मौका मिल सकता है, क्योंकि सातवें चरण में सीट की संख्या ज़्यादा होगी। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी अभी सीटेट पास बैठे हुए हैं, मतलब दिसंबर और जनवरी वाले, उनको भी इसमें मौका मिलेगा, क्योंकि यह एक नया रिक्रूटमेंट बहाली होगी, तो निश्चित तौर पर इसको मौका मिलेगा। यह पता है आपको अगली बहाली जो होने वाली है ऑनलाइन और पूरी तरह से डोमिसाइल लगाकर होगी। तो देखिए क्या है आज की न्यूज़, आगे देखिए। चलिए बढ़ते हैं आगे न्यूज़ की तरफ। साथियों, आप सभी को पता होगा कि आज से दो रोज़ पहले शिक्षा मंत्री ने मीडिया के माध्यम से बताया कि 20 सितंबर तक आपको थर्ड राउंड का शेड्यूल निकालकर और अक्टूबर में नियोजन पत्र देने की बात की जाएगी, मतलब निर्णय किया जाएगा कब नियोजन पत्र दी जाएगी। तो देखिए, जो अभी सिक्स्थ फेज काउंसलिंग चल रही है, मतलब इसका प्रक्रिया चल रहा है, वह तुरंत ही समाप्त करने को सोच रहे हैं, जितना जल्द हो सके, क्योंकि इनको सातवें चरण की बहाली भी लेनी है। ऐसा देखिए शिक्षा मंत्री के द्वारा बताया गया है। आगे क्या होता है, लेकिन मेरे अनुसार निश्चित तौर पर ही होगा, क्योंकि आज से दो रोज़ पहले भी बताया गया था कि सातवें चरण की बहाली जनवरी तक निकाल दिया जाएगा। और आपको इससे पहले जो बिहार शिक्षा के निदेशक थे डॉक्टर रंजीत कुमार आयस, उन्होंने भी बताया था कि सातवें चरण की बहाली जल्द से जल्द दी जाएगी। चलिए देखते हैं आज की भी न्यूज़ को। आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट मिलती रहेगी। देखिए, आप देख रहे हैं जैसा कि अखबार के माध्यम से शीघ्र ही शुरू होगा सातवें चरण का शिक्षक नियोजन, शिक्षा मंत्री के द्वारा यह बात कही गई है, यह मैं नहीं कह रहा हूँ। आगे है, देख रहे हैं आप जागरण संवाददाता बिहार शरीफ से न्यूज़ निकल के आ रही है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शिक्षक बनने की चाह रखने वाले के लिए बड़ी घोषणा की है। कहा है शीघ्र ही सूबे में सातवें चरण की नियोजन भी होगा।
जिन लोगों ने शिक्षक पद के लिए आवेदन किए हैं और बेहतर अंक होने के बावजूद भी उनका इस चरण में चयन नहीं हो सका है, उन्होंने अगली नियोजन प्रक्रिया में प्राथमिकता दी जाएगी, मतलब उसको मौका निश्चित तौर पर ही मिलेगा। आगे है, उन्होंने बताया है कि तमाम जिलों से शिक्षक की रिक्तियां मांगी गई है, जहां भी रिक्तियां रहेंगी वहां सातवें चरण का भी नियोजन किया जाएगा। शिक्षक नियोजन में फर्जीवाड़े के सवाल पर मंत्री ने कहा है कि प्रमाण के साथ शिकायत करें ताकि कार्रवाई होगी, नियोजन रद्द कर प्राथमिकी दर्ज भी की जाएगी। सूबे के कई प्रखंड में शिक्षक नियोजन में गड़बड़ी की शिकायत प्रमाणित होने के बाद वहां का सारा नियोजन रद्द कर दिया गया है। उन्होंने कहा है कि शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को इस कदर पारदर्शी बनाया गया है कि कोई फर्जीवाड़ा करके भी बच नहीं सकता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे शिक्षा विभाग, हाँ, जो शिक्षा मंत्री हैं विजय कुमार चौधरी, उनका फिगर आपके सामने दिख रहा होगा। तो साथियों, अगर आपको भी पता होगा सातवें चरण की जो बहाली आएगी वह निश्चित तौर पर न्यू होगी और न्यू में जो भी बच्चे अभ्यर्थी है उनको मौका मिलेगा। चलिए चैनल पे या वीडियो में अभी तक बने हैं तो thanks for watching, please subscribe my channel for the latest update.